एक कविता संघर्षों के नाम, एक कविता प्रतिरोध के नाम, एक कविता उम्मीदों के नाम, एक कविता तनी हुई मुठ्यों के नाम, एक कविता अपने वजूद के नाम, एक कविता आपके नाम चूलहा मिट्टी का मिट्टी तालाब की तालाब ठाकुर का भूख रोटी की रोटी बाजरे की बाजरा खेत का खेत ठाकुर का बैल ठाकुर का हल ठाकुर का हल की मूट पर हतेली अपनी फसल ठाकुर की कुआ ठाकुर का, पानी ठाकुर का, खेत खलिहान ठाकुर के, गली मुहले ठाकुर के, फिर अपना क्या, गाउं, शहर, देश, हमारे दौर के प्रखर साहित्यकार, दार्शनिक, चिंतक व विचारक, ओम प्रकाश्वाल मेर्की जी को हमा जियात कर रहे हैं। मैंने भी देखे हैं यहां, हर रोज, अलग अलग चेहरे, रंग रूट में अलग, बोली बानी में अलग, नहीं पहचानी जा सकती उनकी जाती। बिना पूछे, मैदान में होगा जब जलसा, आदमी से जुड़कर आदमी जुटेगी भीड, तब कौन बता पाएगा भीड की जाती। भीड की जाती पूछना वैसा ही है, जैसे नदी के बहाव को रोकना समंदर में जाने से। जाती आदिम सभ्यता का नुकीला आउजार है, जो सड़क चलते आदमी को कर देता है चलनी। एक तुम हो जो अभी तक इस जाती से चिपके हो, न जाने किस ने तुम्हारे गले में डाल दिया है जाती का फंदा, जो न तुम्हें जीने देता है न हमें। यहां कुछ शब्द ऐसे हैं जिनको मैंने रिट कर दिया है माजरत के साथ। इसे कविता की अगले खंड में ओम्हें प्रकाश वालमी की लिखते हैं कि लूटेरे लूट कर जा चुके हैं, कुछ लूटने की तैयारी में मैं पूछता हूं क्या उनकी जाती तुमसे उंची है। ऐसी जिन्दगी किस काम की जो सिर्फ घ्रणा पर टिकी हो, कायरपन की हद तक पत्थर बरसाए कमजोर पडोशी की छट पर। उम्रकाश वालमी की अपनी प्रसिद्ध कविता बस बहुत हो चुका में लिखते हैं, जब भी देखता हूं मैं जाडू या गंदगी से भरी बाल्टी, कनस्तर, किसी हाथ में, मेरे रगों में धहकने लगते हैं, यातनाओं के कई हजार वर्ष एक साथ, जो फैले हैं इस थर्ती पर ठंडे रेत कड़ों की तरह, वे तमाम वर्ष वृत्ताकार होकर घूमते हैं, करते हैं छलनी लगातार, उमलियों और हथेलियों को नस नस में समा जाता है ठंधा ताप, जारू थामे हाथों की सरसराहट, साफ सुनाई पड़ती है भीन के बीच, बियाबान संगल में संसनाती हवा की तरह, गहरी पत्रीली नदी में असंख मूख पीड़ाएं कसमसा रहे हैं, मुखर होने के लिए रोश से भरी हुई, बस बहुत हो चुका चुप रहना, निरर्थक पड़े पत्थर, अब काम आएंगे संतब्त जनों के, और उनकी प्रसिद्ध कव संता, सदियों का संता, दोस्तों, बिता दिये हमने हजारों वर्ष, इस इंतजार में कि भयानक त्रासदी का युग, अदबनी इमारत के मलबे में दवा दिया जाएगा किसे दिन, जहरीले पंजो समेत, फिर हम सब एक जगए खड़े होकर हथेलियों पर उतार सकेंगे, ए एक सूर्य, फिर हम सब एक जगए खड़े होकर हथेलियों पर उतार सकेंगे, एक एक सूर्य, जो हमारी रक्त शिराओं में हजारों परमाडुक्षमताओं की उर्जा समाहित करके, धर्ती को अविशाप से मुक्त कराएगा, इसी लिए हमने अपनी समूचे घ्रणा को पार दिया है, ताकि आने वाले समय में ताजे लहों से महकती सडकों पर नंगे पाउं दोड़ते, सक्त चहरे वाले सामले बच्चे देख सकें, कर सकें प्यार, दुश्मनों के बच्चों में अतीत की गहनतम पीडा को भूल कर, हमने अपनी ओलियों के केनारों पर दुहस्वप की आज को असंख बार सहा है, हमने अपनी ओलियों के केनारों पर दुहस्वपन की आज को असंख बार सहा है, ताजा चुभी फास की तरह, और अपने ही घरों में, संकीर पतली गलियों में, कुनमुनाती गंदगी से, टकनों तक सने पाउं में सुना है, दहारती आवाजों को किसी चीख की मानिंद जो हमारे हिर्दे से मश्टस्क का का सफर तेंग करने में ठक कर सो गई हैं दोस्तों इस चीख को जगा कर पूछो कि अभी और कितने दिन इसी तरह गुमसुम रहकर सदियों का संता सहना बहुत बहुत अन्वा कुविता आपके ना